आज हम बनाएंगे परवल के भुजिया एकदम असान तरीके से इसे बनाना बहुत ही असान है जटपट सा बन जाता है चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं परवल के भुजिया बनाने के लिए सबसे पहले हम याँ परवल को काटने से पहले इसे अच्छी तरह से धो ल सारे परवल को आप ऐसे ही कट कर लेंगे परवल को हमेशा धो के ही काटना है अगर आप काट के फिर धोएंगे इसमें पानी जैसा हो जाएगा फिर भुजिया इसका क्रिस्पी नहीं बनेगा सारे परवल काटने के बाद गैस पे रखेंगे कढ़ाई उसे अच्छी तरह से ग कर लेंगे आदी छोटी चमच मेथी दाना आदी छोटी चमच जीरा दना डालेंगे उसके बाद छे से साथ बारिक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे इसे हम चटकने देंगे फिर इसमें हम डालेंगे बारिक कटी हुई परवल सारे परवल आपको डाल देना है उसके बाद आदी से हम चमल से चलाते हुए सारे चीजों को मिक्स कर लेंगी मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले चटपटे बनाने के लिए आदी छोटी चमच हल्दी पाउडर आदी छोटी चमच लाल मिर्ची पाउडर आदी छोटी चमच काली मिर्च पाउडर डालें सारे चीचों को डालने के बाद मिक्स कर लेंगी गैस को हाई कर देना है हाई करने के बाद इसे हम थोड़े देर छोड़ देंगे ऐसे चारो तरफ फैला की ताकि इसमें से जो पानी है वो निकल जाए अब थोड़े देर बात चलाएंगे आप देखेंगे कि इसमें से पानी पूरा निकल चुका होगा गैस को हाई करके इसे अच्छी तरसे पानी को सखा लेंगे एक से दो मिलिट में इसके सारे सोख जाते हैं जब सारे सोखा जाए फिर इसको हम धुझे चार से पाच मिलिटके लिए मीडियम पकाएंगे बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि यह जले नहीं चार से पांच मिनट बाद इसे ओपन करेंगे आप देखें कि आपकी भुजिया बिल्कुल रेडी है कम क्रिस्पी क्रिस्पी बन के रेडी है दोस्तों इसे आप दाल चौल के साथ या रोटी के साथ खाई यह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है आपको इस पी में कुछ भी अच्छा लगया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिएगा